हाँ, तुम जिसको जितना हाथ लगा सको वो अपनी हो जाएगी। धनी धन की इच्छा रखने वाला सोचने लगा कि मैं तो सारे हीरे जवाहरात और सोना सबको इसको हाथ लगाऊंगा। महिलाओं ने सोचा अपन तो एक से एक वस्त्र को हाथ लगाएंगे वहां पर। तो किसी विषय लंपटी ने सोचा अरे अपन तो रानी को ही हाथ लगा देंगे। सोचने वालों की कमी थोड़ी ना है, भरमार है दुनिया के अंदर, सोचने वालों की कोई कमी नहीं है। तो उसने सोचा कि मैं तो रानी को ही हाथ लगाऊंगा, रानी मेरी हमेशा के लिए हो जाएगी, राजा कोई पागल नहीं है जो रानी को ऐसे ही खुला छोड़ दे। हाँ, रानी को बहुत हिफाजत के साथ में अंदर रखा जहाँ कोई शख्स प्रवेश न कर सके। नहीं तो आप लोग सोच सकते हो ना कुछ भी, इसलिए सारी कहानी में बंदोबस्त करके रखा हुआ है। राजा जी ने सारा बंदोबस्त करके रखा और एक तरफ राजा जी बैठे हुए हैं बड़े अच्छे से आसन के ऊपर। ज्यों ही दरवाजा खुला, रात भर से जागते हुए लोगों ने क्या क्या कल्पनाएं की, क्या क्या ख्वाबों में उड़ान लगाई, सोचते रहे सोचते रहे। जैसे ही द्वार खुला, मैं पहले घुसूं, मैं पहले घुसूं। आहा, पाप के लिए, दूसरों का धन पाने के लिए व्यक्ति सबसे आगे जाना चाहता है। अरे आत्माओं, भव्य जीवों, एक बात पूछना चाहती हूँ, क्या ऐसी होड़ भक्तामर विधान के लिए नहीं लगना चाहिए थी? मैं पहले, मैं पहले। अद्भुत। सामूहिक में जब हजारों लोग बैठेंगे और इन सब की भक्ति की ऊर्जाएं मैं प्राप्त करूंगा, क्या सद्भाग्य होगा मेरा। कई बार हमने भक्तामर विधान एक दिन का तो किया, 48 अर्घ्य से तो किया, लेकिन यहाँ पर 2688 अर्घ्यों से और पूर्णार्घ्य के 48 अलग, पूजन के 48 अलग, अद्भुत विधान। ऐसा मेरा सौभाग्य कब जागेगा कि मैं एक एक बीजाक्षर का अर्घ्य चढ़ाऊंगा। जब एक अर्घ्य में इतना आनंद भरा है तो 2700 अर्घ्य में जहां जहां पर 3-4 जगह अभी तक ये विधान हुए हैं, तो जो लोग नहीं बैठ पाए, वैसे तो जहां 8 की ही सामर्थ्य थी, 8 लोग ही बैठ सकते ऐसी, लेकिन भक्तामर का एक श्लोक जब उन्होंने देखा तो लोगों ने कहा माता जी हमें तो जरूर बैठना है, हमें जरूर बैठना है, ये सौभाग्य हम नहीं खोएंगे, क्योंकि ये तो बच्चे से लगा करके बूढ़े तक सभी लोग कर सकते, सबको एक एक अक्षर समझ में आने वाला है। जब चवर की बात आती है तो भक्त क्या कहता है प्रभु से, भावों से भर करके एक श्लोक सुनाना चाहती हूँ। एक बार तो भगवन मुझको चवर ढुराने दो, एक बार तो हे आदिश्वर प्रभु, आप तो सबों शरण में विराजमान हैं, मुझे अपने पास में आने दो प्रभु, एक बार आने दो। एक बार तो भगवन मुझको चवर ढुराने दो, दूर बहुत हूँ एक बार तो समीप आने दो। हे प्रभु बहुत दूर हो, एक बार समीप में आने दो और इन हाथों से चवर ढुराने दो। जब आप ये पढ़ेंगे आपको साक्षात लगेगा कि मैं आदिश्वर प्रभु के पास में खड़ा हूँ और चवर ढुरा रहा हूँ। कितने पाप कर्मों की निर्जरा होगी उन क्षणों में, आप कल्पना करिए। तो जब एक श्लोक में इतना रस भरा है तो सत्ताईस सौ, साढ़े सत्ताईस सौ, ओह क्या कर्मों की निर्जरा होने वाली है, अद्भुत क्षण। इसलिए मैं तो आपसे यही गुजारिश करना चाहूँगी, कोई घर अछूता न रहे। अगर ऐसा है कि हम पूरे दिन नहीं दे पाते हैं तो कोई बात नहीं, तीन मित्र की मंडली मिल करके कुछ दिन आप बैठ जाना, कुछ दिन हम बैठ जाएंगे, ऐसे कर लो, पर अवसर मत चूको। ये अवसर बहुत बहुत अद्भुत है और गुरुदेव ने आशीर्वाद दिया है। जैसे कि सारे लोग जड़ धन को पाने के लिए दौड़े जा रहे हैं, अरे होड़ तो ये लगना चाहिए कि पहले मैं, पहले मैं, पहले मैं प्रभु की भक्ति करूंगा। इसके लिए बस कोई, कोई बात नहीं, कोई हमें कुछ नहीं चाहिए, बस पहले हमें भगवान के पास में बैठना है, वो क्षण चाहिए हमें। दुनिया के पास तो बहुत बैठा, पर प्रभु तेरे समीप न बैठा। तेरे समीप में बैठ करके मुझे भले कुछ न आता हो, नमोकार भी न आता हो, लेकिन प्रभु तू मुझे वो देता है जो सारी दुनिया मिलकर के नहीं दे पाती। तू मुझे अपना बनाता है और मुझे अपने से मिला देता है, जो आज तक तो कोई नहीं मिला पाया। पत्नी ने चाहा कि मेरा पति बना रहे, भाई ने चाहा कि मेरा भाई बना रहे, बहन ने चाहा कि ये मेरा बहुत प्रिय भाई है वो बना रहे। सबने अपने रिश्तों से मुझे जोड़ करके रखा, लेकिन किसी ने भगवान बनाना नहीं चाहा। एक प्रभु तू है, एक गुरु तू है जो मुझे भगवान बनाना चाहता है, अनंत दुखों से मुक्त करना चाहता है। प्रभु एक तू ही तो है मेरा जो मुझे दुखों से मुक्त करा दे, शाश्वत काल के लिए दुखों से मुक्त करा दे। जो तुम्हें दुख में ही रहने दे वो तुम्हारे अपने कैसे हो सकते हैं, तुम्हारे मीत कैसे हो सकते हैं? वो सारे शत्रु हैं हमारे, जो हमें दुनिया में ही रखना चाहते हैं, जो हमें दुखों से मुक्त होने देने का मार्ग पर चलने नहीं देना चाहते, वो हमारे मीत कैसे हो सकते हैं।
कई बार कहते हैं लोग, माता जी हम चाहते तो हैं लेकिन नहीं कर पाते हैं, क्या करें, घर के लोगों ने जकड़ लिया है, पकड़ लिया है। कोई है माई का लाल जो तुम्हें पकड़ सके? आत्मा असर, अस्पर्शी है, वो स्पर्श में आती ही नहीं किसी के, तुम्हें कौन पकड़ेगा? आत्मा दिखती ही नहीं, तुम्हें कौन देखेगा? जब देख ही नहीं पाते तो पकड़ेंगे कैसे? अपने को पाना चाहा पर हम न जान पाए, अपने को पाना चाहा पर हम न जान पाए, पर को भुलाना चाहा पर हम भुला न पाए, अपने को पाना चाहा पर हम न जान पाए। जान ही नहीं पाए, पाएंगे कैसे? ऐसे ही समय हमारा चला गया प्रभु, अब तो कुछ ऐसा राह दिखाओ कि सारे बहानेबाजी खत्म हो और ये भव में कुछ ऐसा कार्य करे कि अनंत भव की जंजीरें टूट जाए। पुनरपि मरणम जननी जठरे पुनरपि शयनम, बार बार जन्म मरण के इस सिलसिले से मैं दूर होना चाहता हूँ प्रभु। किसी दूर किनारे में, बाहर जगत से कहीं दूर अंतर जगत में प्रवेश करना चाहता हूँ, लेकिन कैसे करूँ? रात भर में जो भीतर में व्याकुलता थी कि मैं इसको छूऊंगा, इसको छूऊंगा, और ऐसा दौड़ता हुआ हाथ लगाऊंगा कि सपाटे से कोई छू ना पाए और मैं सारी चीजों को छू लूं। समय गुजर गया रात का, मंगलमय प्रभाती हो गई, सबके लिए नहीं, किसी एक के लिए जो सच में उसे छूना चाहता था, जिसको छूने के बाद में किसी को छूने की जरूरत ही नहीं रहती। सारे लोग ऐसे बेहताशा दौड़ते हुए अंदर में आए, प्रवेश किया और कोई कहाँ छू रहा है हीरे को, कोई जवाहरत को, कहीं क्या। और राजा ने जो मुख्य दरवाजा था प्रवेश करने का, एक बार में प्रवेश हुए, सब अंदर में रहे और बाहर से ताला बंद करवा दिया। सब लोगों का प्रवेश एक समय निर्धारित कर दिया था कि प्रातःकाल सूर्योदय से सिर्फ 48 मिनट का समय है, जो प्रवेश करेंगे उन्हीं के लिए। और ये बात भी बिल्कुल सही थी, क्योंकि 48 मिनट में तो सबको वैसे ही छू लेते लोग, शाम तक तो कुछ रहता ही नहीं, छूना ही तो था और उनका होना था वहां।
सारे लोग, बहुत सारे लोग आ गए और जैसे ही घोषणा हुई कि आप छू सकते हैं आप लोग, और लोग पागलों जैसे दौड़ रहे हैं महल के अंदर, छू रहे हैं, स्पर्श कर रहे हैं। राजा चुपचाप देख रहा है, राजा की ओर कोई देख ही नहीं रहा है, कोई नहीं देख रहा, बस राजा देख रहा है कौन क्या कर रहा है। एक किशोर छोटी वय का, लगभग होगा 18 वर्ष का, बालिग हो चुका था, थोड़ा विशेष था। और पूछना चाहती हूँ वो कहाँ का था? हाँ, इंदौर का। बहुत अच्छी बात है, मतलब आप लोग अपने आप को विशेष साबित करना चाहते हैं। देखते हैं सच में ऐसा हो जाए तो कितना अच्छा हो। अब वहां एक किशोर जब आगे आया और उसने देखा, उसने देखा सबको कर लेने दो, अपना तो बहुत सीधा सा काम है। वो गया, कहीं नहीं देखा उसने, कहीं नहीं देखा, ना इधर ना उधर, आजू बाजू ऊपर नीचे, कहीं नहीं, स्ट्रेट वे, स्ट्रेट वे, सीधा रास्ता है। और गया, जाकर के राजा के चरण का स्पर्श किया और हाथ जोड़ करके निवेदन किया, राजन मेरे सम्राट, आपको प्रणाम करता हूँ, मुझे किसी चीज को छूने की कोई भी भावना नहीं है, कोई कामना नहीं है, बस मुझे जिसे छूना था उसे मैंने छू लिया है। राजा खड़े हो गए, घोषणा बंद, अब कोई भी किसी को नहीं छुएगा। हो गई, परीक्षा फल सामने आ चुका था और सारे लोगों को बैठा दिया। राजा ने अपना वक्तव्य देना शुरू किया कि मैंने तुम सब लोगों को सिर्फ परीक्षा के लिए बुलाया था और परीक्षा में उत्तीर्ण हो गया सिर्फ एक युवक, और वो भी मालवा प्रांत का वह युवक। इंदौर बोल देते हैं, आपके मन को शांति पड़ जाएगी। हाँ, और उसमें भी कह रहे हैं कॉलोनी नगर का, समझ में नहीं आता, कॉलोनी है और नगर भी है, दोनों विपरीत चीजें कैसे हो सकती है? नगर में कॉलोनी होती है, पर यहाँ तो कॉलोनी में नगर है। तभी तो बड़े बड़े चक्रवर्ती सौधर्म इंद्र ऐसे निकल करके आ रहे हैं। हाँ, सच में नाम सार्थक है आपका, कॉलोनी में नगर है। अभी तक तो दुनिया में देखा गया कि नगर में कॉलोनी होती थी, है ना? हाँ, लेकिन यहाँ कॉलोनी में नगर बसा हुआ है, है ना, गजब की बात। तो ठीक है भाई, हम बात मान लेते हैं आपकी कि कॉलोनी नगर का वही युवक था।
और उस युवक ने जब राजा को स्पर्श कर लिया तो राजा तो उन्हीं के खुद के हो गए ना। राजा ने उठ करके उस बालक का सिर चूमा, बड़े प्यार से कहा राजा ने, आज से, आज से तुम मेरे पुत्र हो, मैंने घोषणा कर दी है। क्योंकि वो बहुत अच्छे व्यक्तित्व का धनी था, जिसकी सोच में ये है कि एक को अपना लिया तो सारा राज्य अपना है और एक नहीं तो अपना कुछ भी नहीं। एक तू ना मिला सारी दुनिया मिले की मिले भी तो क्या है, निज दर्श ना मिला सारी दुनिया दिखे भी तो क्या है। सारी दुनिया को देखो, सो what, क्या होना है उससे। निज का दर्श नहीं मिला, आत्मदर्श नहीं मिला, आत्म अस्पर्शी का स्पर्श न मिला, अदर्शी का जो आंखों से देखने में नहीं आता, ऐसे चेतन आत्मा का दर्श न किया। और वो दर्श आंखों से नहीं होता, हाथों से स्पर्श नहीं होता, उसका ज्ञान से होता है। ज्ञान चक्षु से देखना होता है। जिसने उसको देख लिया फिर दुनिया को देखने की उसको कोई भी ज़रूरत ही नहीं है, वो देखना भी नहीं चाहता। धन्य है वह। राजा ने जैसे ही उठ करके घोषणा की कि जिस बालक ने मुझे ही स्पर्श कर लिया तो मैं उसका हो गया, और जब मैं उसका हो गया तो सारा राज्य शासन भी इसका हो गया। और उसको सिंहासन पर बिठा देते हैं, राजकुमार घोषित कर देते हैं। बस वो कहानी तो यहाँ पर मैं विराम देती हूँ इस कहानी का, लेकिन आपकी ज़िंदगी की कहानी यहीं से शुरू होती है। इस संसार में बहुत सारी वस्तुएं हैं, किसको स्पर्श कर रहे हो उन्हें जिसको पाने के बाद में सब छोड़ करके जाना होता है। तो आज एक प्रश्न दे देती हूँ आपको, कल हम फिर मिलते हैं। अभी इस कॉलोनी नगर के अंदर कुछ समय का भाव बना करके आए हैं। बहुत दिनों से आप लोग आए थे यहाँ पर और पूरी भावनाओं के साथ में, भले छत्रपति में रहते थे लेकिन काफ़ी इंदौर के महानुभाव वहाँ पर आते थे, हमें लगा ही नहीं कि हम छत्रपति में रह रहे हैं। इसीलिए एक व्यवहार भी होता है ना, अगर आप हमारे यहाँ आओगे तो हम भी, बिल्कुल सीधी बात है। तो आज बहुत भावनाओं से आप लोगों के यहाँ पर आए हैं, बहुत अच्छा लगा जिन मंदिर में दर्शन करके भगवान की अद्भुत प्रतिमाएं यहाँ पर विराजमान है और पता नहीं कितनी भावी भगवान आत्माएं यहाँ पर बैठी हुई हैं। सबकी भगवत्ता प्रकट हो, यही शुभकामना के साथ में। तो आप लोगों से जो मैंने प्रश्न किया था, भूख लगे तो भोजन की आवश्यकता महसूस होती है, हाँ, प्यास लगे तो पानी की, आदि आदि। तो हमें अब अंतर सुख को पाना है, अंतर के आनंद को पाना है। फिर प्रश्न चिन्ह है, उसके लिए हम किसकी प्रतीक्षा करें, किसकी हमें आवश्यकता है। कल की श्रृंखला में इस बात को पूरी करेंगे। बोलिए आदिनाथ भगवान की।